Hello everyone, welcome to study tube. दोस्तों, ये जो वीडियो आप देखने जा रहे हैं ये हमारे ऐप पर चल रहे General Science के पेड कोर्स का एक वीडियो है जो कि आपको दिया गया है डेमो के रूप में, ताकि आप ये जान पाएँ कि इस कोर्स में कैसा पढ़ाया गया है, किस तरीके से पढ़ाया गया है। ठीक ऐसे ही आपको कोर्स में वीडियोज मिलेंगे और इस कोर्स का फी है 599। ये जो कोर्स है इन सारे एग्जामों के लिए यूजफुल है, तो अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप इस कोर्स को बाई कर सकते हैं, अगर बाई करना चाहें तो। ये कोर्स है हिंदी माध्यम में। कोर्स से संबंधित कुछ जानकारियां यहाँ पर दी गई हैं जिसे आप ध्यानपूर्वक पढ़ सकते हो वीडियो पॉज करके। अगर आप इस कोर्स से रिलेटेड और भी डेमो वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप यूट्यूब के प्लेलिस्ट में जाएं, वहां पर कोर्स इन्फो एंड डेमो नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगा और भी वीडियोज आपको मिल जाएंगे जो कि डेमो वीडियो के रूप में डाला गया है इस कोर्स के लिए। गूगल प्ले स्टोर से आप StudyTube Education जो ऐप है इसे डाउनलोड कर सकते हैं और साइन अप करने के बाद आप इस फ्री कंटेंट बैच में भी जाकर के डेमो वीडियोज को देख सकते हैं। अगर आप कोर्स को परचेज करना चाहते हैं तो ये देखो यूपीआई आईडी है, आप इस, आप इस यूपीआई आईडी के माध्यम से या फिर इस क्यूआर कोड को स्कैन करके पे कर सकते हैं। और पे करने के बाद आप इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए। जैसे ही पेमेंट का आप स्क्रीनशॉट भेजेंगे, 5 मिनट के अंदर अंदर आपको बैच में ज्वाइन करवा दिया जाएगा। ऐप पर जाकर के आप इस कोर्स को बाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि पेमेंट को लेकर के कुछ टेक्निकल इश्यूज हैं जो अभी चल रहे हैं। इसीलिए अगर आपको कोर्स बाई करना है तो ये S T education at the rate U P I पर पे करें या फिर इसे स्कैन करके पे करें और इस व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट करें अगर आपको कुछ और जानकारी लेनी है, कुछ डाउट है तो। अब आप इस डेमो वीडियो को ध्यान से देखिए। अगर आप इसी तरह के वीडियो चाहते हैं अपने एग्जाम के लिए तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। ये इस पूरे कोर्स का पहला सब्जेक्ट है फिजिक्स, और फिजिक्स के अंदर हम लोग शुरू करेंगे यूनिट्स एंड डायमेंशन से, मात्रक एवं विमाएं जो चैप्टर है उससे। इसी को हम लोग यूनिट एंड मेजरमेंट भी बोल देते हैं, यानी कि मात्रक एवं मापन बोल देते हैं। तो बात एक ही है, यूनिट्स एंड डायमेंशंस बोल दो या फिर बोल दो आप यूनिट एंड मेजरमेंट। भौतिक राशि यानी कि फिजिकल क्वांटिटी, किसे कहते हैं फिजिकल क्वांटिटी? भौतिक राशि, राशि जिसे मापा जा सके तथा जिसके पदों में विभिन्न भौतिक घटनाओं एवं नियमों को दर्शाया जा सके, भौतिक राशि कहलाती है। बहुत ही सिंपल सी परिभाषा है। राशि जिसे मापा जा सके यानी जिसका माप, जिसका कुछ संख्यात्मक मान हो, जिसे मापा जा सके तथा जिसके पदों में विभिन्न भौतिक घटनाओं एवं नियमों को दर्शाया जा सके, भौतिक राशि कहलाती है। जैसे द्रव्यमान है, लंबाई है, बल है, चाल है, विद्युत धारा, विद्युत धारा, घनत्व आदि बहुत सारी भौतिक राशियां हैं, हम लोग देखेंगे अभी, जो हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। लगभग सारे हम लोग कवर कर लेंगे भौतिक राशियों को। जीवन में विभिन्न ऐसी घटनाएं भी होती हैं जिसे हम लोग माप नहीं सकते हैं, जिसका कोई संख्यात्मक मान नहीं होता है। जैसे आप दुखी हैं, आप कितने दुखी हैं, क्या उसका कोई संख्यात्मक मान है? आप खुश हैं, आप कितने खुश हैं, क्या आप इसे संख्या में बता सकते हैं? नहीं बता सकते हैं। तो ये जो खुशी है, दुख है, ये सारे भौतिक राशियां नहीं हैं क्योंकि इन्हें मापा नहीं जा सकता है, इनका कोई संख्यात्मक मान नहीं होता है।
भौतिक राशि का परिमाण ज्ञात करने के लिए, या फिर दो भौतिक राशि है उसे हमें कंपेयर करना है, या फिर भौतिक के नियमों को या फिर समीकरणों को सिद्ध करने के लिए हमें मापन की आवश्यकता होती है। मापन यानी कि मेजरमेंट। मेजरमेंट भाई क्यों चाहिए? हमें मेजरमेंट चाहिए ताकि हम भौतिक राशि का परिमाण ज्ञात कर सकें, ताकि हम भौतिक राशियों को आपस में कंपेयर कर सकें, ताकि हम भौतिकी के नियमों को सिद्ध कर सकें, समीकरणों को सिद्ध कर सकें। इसके लिए मापन आवश्यक है। अब देखिए, भौतिक राशि को इसके परिमाण यानी कि मैग्नीट्यूड और मात्रक यानी कि यूनिट द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर समझिए, अगर कहीं पर 10 मीटर लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो लंबाई है वो एक मीटर लंबाई की 10 गुनी है। देखिए, एक मीटर लंबाई की 10 गुनी है। जो लंबाई है ये अपने आप में भौतिक राशि है, जिसे रिप्रेजेंट करने के लिए मैग्नीट्यूड और यूनिट चाहिए। यूनिट ये है एक मीटर, लंबाई की यूनिट क्या होती है? मीटर होती है ना, तो मीटर बोल दो या फिर एक मीटर बोल दो, बात बराबर ही है। तो यूनिट है एक मीटर और मैग्नीट्यूड है दस। यहाँ दस दी गई राशि का आंकिक मान है, आंकिक मान यानी कि न्यूमेरिकल वैल्यू, तथा मीटर से राशि का मात्रक प्रदर्शित होता है। इसीलिए भौतिक राशि को व्यक्त करने के लिए या मापने के लिए हमें एक मात्र हम एक मात्रक चुनते हैं, हमें एक यूनिट की आवश्यकता होती है। उसके बाद ज्ञात करते हैं कि वह मात्रक दी गई भौतिक राशि में कितने गुने तक है। हमें लंबाई मेजर करनी है ना, हमें लंबाई मेजर करनी है तो सबसे पहले हमने हमने क्या किया, इसका एक यूनिट चूज किया। तो यूनिट चूज किया तो यूनिट है मीटर, जिसे हम लोग एक मीटर भी लिख सकते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि जो ये मात्रक है ये कितनी गुनी है, और ये दोनों मिलकर के भौतिक राशि को रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर देखो लिखा हुआ है भौतिक राशि बराबर परिमाण गुणे में मात्रक, है ना। किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, न्यूमेरिकल वैल्यू लेते हैं और साथ में उसका यूनिट होता है। भौतिक राशि की निश्चित मात्रा को व्यक्त करते समय यह स्पष्ट है कि जैसे ही मात्रक परिवर्तित होता है परिमाण भी परिवर्तित हो जाता है, परंतु जो गुणनफल है, जो प्रोडक्ट है, अपरिवर्तित बना रहता है। देखिए एन एन टू में यू, ये किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के लिए चेंज नहीं होता है, ये कांस्टेंट होता है, नियत होता है। एन क्या है? परिमाण यानी कि मैग्नीट्यूड, जो न्यूमेरिकल मान होगा वो, और गुने में मात्रक जिसे यू से दिखाया गया है। तो एन और यू का जो प्रोडक्ट होता है ना, यानी एन और यू का जो गुणनफल होता है, ये कांस्टेंट होता है, ये कभी भी चेंज नहीं होगा, कभी भी चेंज नहीं होगा। एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, एक मीटर बराबर क्या होता है, सौ सेंटीमीटर होता है। यहां पर हम बोल सकते हैं कि जो एक है एन इंटू में यू, अगर हम देखें तो यहां पर एक गुने में एक मीटर है, ठीक, बराबर यहां पर देखो सौ सेंटीमीटर है।
तो यहाँ पर आप देखिए, हमने मात्रक को चेंज कर दिया, हमने मात्रक को मीटर से सेंटीमीटर कर दिया, तो यहाँ पर देखो क्या चेंज हो गया, न्यूमेरिकल वैल्यू चेंज हो गया। लेकिन ये दोनों आपस में बराबर है क्योंकि इन दोनों का जो प्रोडक्ट है ये चेंज नहीं होगा। यहाँ पर आप लिख सकते हो एक, एक सौ अगुने में एक सेंटीमीटर। ये प्रोडक्ट चेंज नहीं होगा, यानी कि एन वन you one बराबर एन टू you to होता है। आप एन बदलोगे यू अपने आप बदल जाएगा, अगर आप यू बदलोगे तो एन अपने आप बदल जाएगा, लेकिन इन दोनों का प्रोडक्ट जो है कांस्टेंट रहेगा। जैसे एक न्यूट एक न्यूटन बराबर होता है दस पे पावर पांच डायन। यहां देखो न्यूटन था तो न्यूमेरिकल वैल्यू वन, एन का मान वन, लेकिन यहां पर देखो जैसे ही मात्रक हमने डाइन किया एन का मान देखो दस पे पावर पांच हो गया। यहां पर एक किलोग्राम बराबर सौ ग्राम है, हमने क्या किया, हमने मात्रक चेंज किया, किलोग्राम से ग्राम हम लोग गए, तो यहाँ पर देखो यहाँ पर न्यूमेरिकल मान एक है तो यहाँ पर हजार आ गया। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है कि जो एन इंटू में यू होता है ना, ये हमारा कांस्टेंट होता है, ये हमारा कांस्टेंट होता है और इन दोनों में उल्टा रिलेशन होता है। अगर मात्रक बड़ा लेते हो तो ये मान छोटा हो जाएगा। जैसे आप देख लो मीटर और सेंटीमीटर में जो मीटर है ये बड़ा यूनिट है तो इसका न्यूमेरिकल वैल्यू छोटा है, सेंटीमीटर छोटा यूनिट है तो न्यूमेरिकल वैल्यू बड़ा है। भौतिक राशि का परिमाण तथा मात्रक एक दूसरे के व्युत्क्रम अनुपाती होते हैं, यानी इन दोनों में उल्टा रिलेशन होता है। अगर आप ग्राफ देखें तो कुछ इस प्रकार से होता है, ये ग्राफ होता है, इन दोनों में उल्टा रिलेशन होता है, उल्टा रिलेशन, व्युत्क्रम अनुपाती। बड़ा यूनिट लोगे तो एन छोटा हो जाएगा, छोटा यूनिट लोगे तो एन बड़ा हो जाएगा, यानी एक को चेंज करोगे दूसरा ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा, एक को बढ़ाओगे दूसरा घट जाएगा, एक को घटाओगे दूसरा अपने आप बढ़ जाएगा। क्योंकि क्योंकि एन इंटू में you constant होना है ना, ये प्रोडक्ट चेंज नहीं होना चाहिए। और ये कब चेंज नहीं होगा, अगर हम इसको बढ़ाते हैं तो इसको कम करना पड़ेगा, ये ये छोटा होगा, और इसको हम अगर कम करते हैं तो इसको बढ़ाना होगा, ताकि ये कांस्टेंट रहे, ये चेंज ना हो। अगर हम दोनों को बढ़ा देंगे तो n into में यू का मान बदल जाएगा, पहले जैसा नहीं रहेगा। लेकिन हमें पहले जैसा ही रखना है तो एक को बढ़ाएंगे तो दूसरे को कम करना होगा। मात्रक जितना बड़ा होगा उसका परिमाण यानी कि मैग्नीट्यूड उतना ही कम होगा। यहाँ पर हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। मीटर एक बड़ा मात्रक है तो उसका जो परिमाण है वो छोटा है, लेकिन यहीं पर मात्रक हम सेंटीमीटर कर देते हैं जो कि छोटा यूनिट है, तो देखो इसका न्यूमेरिकल वैल्यू ज़्यादा हो गया, परिमाण जो है मैग्नीट्यूड ज़्यादा हो गया। एक जूल बराबर दस पे पावर सात अर्ग होता है। जूल और अर्ग में जूल जो है बड़ा यूनिट है तो उसके बगल में देखो जो न्यूमेरिकल वैल्यू है ये छोटा है, लेकिन जो अर्ग है ये छोटा यूनिट है तो उसका मैग्नीट्यूड देखो कि बड़ा है।
अब हमने ये देखा कि भाई कोई भौतिक राशि है उसके पास मैग्नीट्यूड होता है और यूनिट होता है, लेकिन जब एक भौतिक राशि दो समान राशियों का अनुपात होती है तो इसका कोई मात्रक नहीं होता है, उसके पास केवल और केवल मैग्नीट्यूड होगा। लेकिन वो भौतिक राशि कौन सी होगी? दो समान राशियों की अनुपात होगी, वो दो समान राशियों की, दो समान भौतिक राशियों की अनुपात होगी। एग्जाम्पल के तौर पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपेक्षिक घनत्व। आपेक्षिक घनत्व ये जो है अनुपात होता है वस्तु का घनत्व बट्टे में चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का जो घनत्व होता है। किसी भी वस्तु का आपेक्षिक घनत्व आप देखेंगे तो आपको वहां पर यूनिट नहीं दिखेगा। जैसे मान लीजिए किसी का आपेक्षिक घनत्व 1.3 है, यूनिट नहीं मिलेगा आपको। क्यों? क्योंकि ये समान भौतिक राशि का अनुपात है। देखो ऊपर भी घनत्व नीचे भी घनत्व, तो ये फॉर्मूला आपको याद भी रखना है। आपेक्षिक घनत्व बराबर जिस वस्तु का आपेक्षिक घनत्व निकालना है उस वस्तु के घनत्व में हम लोग क्या करेंगे कि चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का जो घनत्व होता है उससे भाग लगा देंगे, तो ऊपर भी घनत्व नीचे भी घनत्व, इसीलिए यूनिट जो है कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा केवल परिमाण। जैसे अपवर्तनांक, जो अपवर्तनांक है किसी माध्यम का अपवर्तनांक क्या होता है? वायु में जो प्रकाश का वेग है बट्टे में माध्यम में जो प्रकाश का वेग है। अब देखो प्रकाश का वेग, वेग के लिए मात्रक मीटर पर सेकंड होता है, तो ऊपर में भी मीटर पर सेकंड आएगा, कुछ मान आएगा और मीटर पर सेकंड, यहाँ भी नीचे कुछ मान आएगा और metre per second, metre per second, metre per second cancel out हो जाएगा, बचेगा क्या? केवल और केवल मैग्नीट्यूड। कुछ ना कुछ यहाँ पर जो भी मान निकल करके आएगा उसके साथ यूनिट आपको नहीं मिलेगा। उसके बाद विकृति, विकृति विमा में परिवर्तन बट्टे में मूल विमा, विमा यानी कि डायमेंशंस, डायमेंशंस, ठीक है, ये लंबाई चौड़ाई ऊंचाई इन तीनों में से कुछ भी हो सकता है। अब चाहे लंबाई हो चौड़ाई हो या फिर ऊंचाई हो, मापते तो हम लोग मीटर में ही है, तो ऊपर भी मीटर कुछ मान होगा और मीटर कुछ मान होगा और metre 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 cancel out हो जाएगा, तो यहाँ भी जो भी आपको वैल्यू मिलेगा वो बिना यूनिट का मिलेगा। तो ये सब आपको ध्यान में रखना है। आपेक्षिक घनत्व, अपवर्तनांक, विकृति, ये सारे जो होते हैं ना, इनके पास इनके पास कोई इकाई नहीं होती, कोई मात्रक नहीं होता है, कोई यूनिट नहीं होता है। अब जो भौतिक राशियां होती है उसे हम लोग दो पार्ट्स में बांटते हैं। ये दो प्रकार की हो सकती है, मूलभूत भौतिक राशि यानी कि फंडामेंटल क्वांटिटी और व्युत्पन्न राशि यानी कि डिराइव्ड क्वांटिटी। इन दोनों में अंतर क्या है वो हम लोग अच्छे से समझते हैं। सबसे पहले देखते हैं फंडामेंटल क्वांटिटीज, मूलभूत भौतिक राशियां। अब बहुत सारी भौतिक राशियां हैं, हम देखेंगे कि बहुत सारी भौतिक राशियां हैं, उनमें से कुछ भौतिक राशियां ऐसी हैं जिसे अन्य राशियों से कोई मतलब नहीं है, उसे परिभाषित करने के लिए, उसे दर्शाने के लिए किसी अन्य भौतिक राशि की जरूरत ही नहीं है। जैसे होता है ना, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ये बोलते हैं कि मुझे किसी की जरूरत नहीं है, मैं अकेला ही काफी हूं। तो ये जो भौतिक राशियां होती है जिसे हम लोग मूलभूत भौतिक राशियां बोलते हैं, इसे दर्शाने के लिए, इसे परिभाषित करने के लिए अन्य किसी भी भौतिक राशियों की आवश्यकता नहीं होती है। इसे हम लोग निरपेक्ष राशियां भी कहते हैं। ये जो मूलभूत भौतिक राशि है इसी को हम लोग निरपेक्ष राशियां भी कहते हैं।
है ना। तो मूलभूत राशियां बोल दो या फिर केवल मूल राशियां बोल दो या फिर निरपेक्ष राशियां बोल दो, ये ऐसी भौतिक राशियां हैं जिन्हें परिभाषित करने के लिए किसी अन्य भौतिक राशि की आवश्यकता नहीं है। इन्हें व्यक्त करने के लिए किसी दूसरे भौतिक राशि की आवश्यकता नहीं है, मदद नहीं लेनी पड़ती है इसे। ये अन्य राशियों से स्वतंत्र होती है। यांत्रिकी में लंबाई, द्रव्यमान और समय को मूल भौतिक राशि माना गया है। यांत्रिकी यानी कि मैकेनिक्स, मैकेनिक्स जो है ये फिजिक्स का ही एक ब्रांच है। इसमें लंबाई, द्रव्यमान और समय को मूल भौतिक राशि माना गया है। आप बोलेंगे सर मैंने तो पढ़ा है कि सात मूल भौतिक राशि हैं, वो हम लोग देखेंगे कि कहाँ पर है। यहाँ पर आपको ये ध्यान में रखना है कि जो मैकेनिक्स फिजिक्स का ब्रांच है उसमें केवल लंबाई, द्रव्यमान और समय को मूल भौतिक राशि माना गया है। अब व्युत्पन्न राशियां क्या होती है, नाम से ही क्लियर है। व्युत्पन्न राशियां यानी जो राशि उत्पन्न हुई है, कैसे उत्पन्न हुई है, मूलभूत भौतिक राशियों के मदद से। जो हमने यहाँ पर देखा मूलभूत भौतिक राशियां, इनके मदद से जो भौतिक राशियां उत्पन्न होती है, पैदा होती है, उसे हम लोग व्युत्पन्न राशियां कहते हैं, है ना। अन्य सभी भौतिक राशियों को मूल भौतिक राशियों के मदद से व्युत्पन्न किया जा सकता है, अतः यह राशियां व्युत्पन्न राशियां कहलाती है, यानी कि डिराइव्ड क्वांटिटीज कहलाती है। यदि लंबाई को मूलभूत भौतिक राशि के रूप में परिभाषित किया जाए तो क्षेत्रफल तथा आयतन लंबाई से व्युत्पन्न हो जाते हैं। जैसे लंबाई, हम लोगों ने यहाँ पर देखा कि मैकेनिक्स में लंबाई, द्रव्यमान और समय को मूलभूत भौतिक राशि माना गया है। तो अगर लंबाई मूलभूत भौतिक राशि है तो आपको पता है कि जो क्षेत्रफल होता है वो लंबाई गुने में चौड़ाई होता है। तो लंबाई तो लंबाई है ही और चौड़ाई भी अपने आप में क्या है कि लंबाई है। तो जो क्षेत्रफल हम लोग निकालते हैं वो लंबाई गुने में लंबाई ही तो करते हैं। ऐसे ही आयतन, आयतन क्या है, लंबाई गुने में चौड़ाई गुने में ऊंचाई। तो चाहे आप लंबाई लो, चाहे ये चौड़ाई लो, चाहे ये ऊंचाई लो, सब लेंथ ही तो है। तो क्षेत्रफल अपने आप में व्युत्पन्न राशि है, क्योंकि लंबाई के मदद से, जो कि मूलभूत भौतिक राशि है, उसके मदद से ये क्षेत्रफल जो है निकल करके आता है। ऐसे ही आयतन, ये भी क्या है कि जो लंबाई है जो कि मूलभूत भौतिक राशि है, इसके मदद से ये निकल करके आता है। तो ये दोनों ही अपने आप में क्या है कि व्युत्पन्न भौतिक राशियां हैं। मूलभूत भौतिक राशियों के मात्रकों को मूलभूत मात्रक कहते हैं। ये मात्रक अन्य मात्रकों से स्वतंत्र होते हैं। जैसे हम लोगों ने देखा लंबाई, लंबाई क्या है, मूल भौतिक राशि है, और लंबाई के लिए जो मात्रक है वो मीटर है, वो मीटर है। तो मीटर को हम लोग मूल मात्रक बोल देंगे। जो मूल भौतिक राशियां होती हैं उसके मात्रक को हम लोग मूल मात्रक कहते हैं। सिंपल सी ये बात है। व्युत्पन्न भौतिक राशियों के मात्रक को व्युत्पन्न मात्रक कहेंगे। इन मात्रकों को मूल मात्रक की मदद से व्यक्त किया जाता है। जैसे कि व्युत्पन्न राशि के बारे में हम लोग देखा, ठीक वैसे ही आप यहाँ पर समझ सकते हो। यांत्रिकी में हम लोगों ने देखा कि लंबाई, द्रव्यमान, समय, इसे मूलभूत भौतिक राशि माना गया है। तो लंबाई, द्रव्यमान, समय के कई सारे मात्रक होते हैं, उन सारे ही मात्रकों को मैकेनिक्स के अंदर मूल मात्रक माना गया है। जो मैकेनिक्स है, फिजिक्स का जो ब्रांच है, उसके अंतर्गत जो है लंबाई, द्रव्यमान, समय को मूलभूत भौतिक राशि माना गया है। अब चाहे इसका मात्रक कोई सा भी हो, उसे मूल मात्रक कहा गया है यांत्रिकी में।
उदाहरण के लिए प्रकाश वर्ष, प्रकाश वर्ष ये क्या है? लंबाई की मात्रक है। लंबाई की मात्रक तो मीटर भी है, तो मीटर भी मूल मात्रक है मैकेनिक्स के अंदर, और प्रकाश वर्ष भी अपने आप में मूल मात्रक है, और किलोमीटर भी मूल मात्रक है। तो मैकेनिक्स के अंदर जो ये तीन मूल राशियां हैं, इसके किसी भी मात्रक को जो है मूल मात्रक कहा जाता है। सभी प्रकार की भौतिक राशियों के लिए मूलभूत तथा व्युत्पन्न दोनों मात्रकों का समुच्चय मात्रकों की पद्धति कहलाती है। प्रचलित पद्धति निम्न प्रकार के हैं। ये सारी पद्धतियां जो है आप बचपन से पढ़ते आ रहे होंगे। सीजीएस पद्धति, एमकेएस पद्धति, एफपीएस पद्धति, एसआई पद्धति। इन सारे पद्धति को हम लोग थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। सबसे पहले है सीजीएस पद्धति। यहाँ ध्यान दीजिएगा, सी का मतलब सेंटीमीटर है, जी का मतलब ग्राम है और एस का मतलब सेकंड है। तो सेंटीमीटर ग्राम सेकंड सिस्टम, इसमें यानी इस वाले पद्धति में जो मूल भौतिक राशि माना गया है वो लंबाई, द्रव्यमान और समय को माना गया है। और यहाँ पर मूल मात्रक जो है सेंटीमीटर है, ग्राम है और सेकंड है। लंबाई के लिए सेंटीमीटर है, द्रव्यमान के लिए ग्राम है और समय के लिए सेकंड है। ये हम पद्धति के अंदर की बात कर रहे हैं कि कौन मूल राशि है और कौन मूल मात्रक है। एमकेएस पद्धति, एमकेएस, एम का मतलब है मीटर, के का मतलब है किलोग्राम, एस का मतलब है सेकंड। तो मीटर किलोग्राम सेकंड पद्धति, इसमें देखो लंबाई, द्रव्यमान और समय मूल राशियां हैं। लंबाई के लिए मूल मात्रक मीटर है, द्रव्यमान के लिए मूल मात्रक किलोग्राम है और समय के लिए मूल मात्रक सेकंड है। एफपीएस पद्धति, एफ का मतलब है फुट, पी का मतलब है पाउंड और एस का मतलब है सेकंड। तो फुट पाउंड सेकंड पद्धति, यहां भी मूल राशियां लंबाई, द्रव्यमान और समय है और मूल मात्रक लंबाई के लिए देखो फुट है, द्रव्यमान के लिए पाउंड है और समय के लिए सेकंड है। उसके बाद है एसआई पद्धति। एसआई पद्धति में देखो मूल राशियां, यहां पर सारे में आपने देखा तीन तीन मूल राशियां हैं। यहां देखो एसआई पद्धति में सात मूल राशियां हैं और ये जो एसआई पद्धति है ये एमकेएस पद्धति का ही क्या है कि मॉडिफाइड वर्जन है, एडवांस रूप है। इस एमकेएस पद्धति को ही मॉडिफाई करके इनमें संशोधन करके इस एसआई पद्धति को लाया गया है। तो इस पद्धति में मूल राशियां सात हैं, लंबाई, द्रव्यमान, समय, ये तीनों तो है ही। उसके बाद विद्युत धारा है, ताप है, पदार्थ की मात्रा है, ज्योति तीव्रता है। कंठस्थ कर लो, रटे होने चाहिए। मूल मात्रक देखो, लंबाई के लिए मीटर है, द्रव्यमान के लिए किलोग्राम है, आ, समय के लिए सेकंड है, धारा के लिए एम्पियर है, ताप के लिए केल्विन है और पदार्थ की मात्रा के लिए मोल है, ज्योति तीव्रता के लिए कैंडिला है, कैंडिला या फिर कैंडला बोलते हैं। जो सीजीएस पद्धति है यानी कि सेंटीमीटर ग्राम सेकंड पद्धति, इसे गॉसीय पद्धति भी कहते हैं। जो एमकेएस पद्धति है यानी कि मीटर किलोग्राम सेकंड पद्धति, इसे जॉर्जी पद्धति भी कहते हैं। उसके बाद है एसआई यानी कि अंतर्राष्ट्रीय पद्धति। यह सबसे विस्तृत पद्धति है। इसमें सात मूलभूत भौतिक राशियां हैं। इस पद्धति को 1960 में अंतर्राष्ट्रीय माप तौल के अधिवेशन में स्वीकार किया गया था। वास्तव में यह पद्धति एमकेएस पद्धति का ही संशोधित तथा परिवर्तित रूप है। इसी का उसी का जो है जो एमकेएस पद्धति है इसी का ये जो है मॉडिफाइड वर्जन है।
एसआई पद्धति में सात मूल भौतिक राशियां एवं उनके मात्रक। तो लंबाई है, द्रव्यमान है, समय है, विद्युत धारा है, तापमान है, पदार्थ की मात्रा है, ज्योति तीव्रता है। मात्रक क्या है? मीटर है लंबाई के लिए, द्रव्यमान का एसआई मात्रक किलोग्राम हो जाएगा, समय के लिए सेकंड हो जाएगा, विद्युत धारा का एम्पियर हो जाएगा, तापमान का केल्विन हो जाएगा, पदार्थ की मात्रा का मोल है, ज्योति तीव्रता का कैंडला है। तो यह है सात मूल भौतिक राशियां और यह है सात मूल मात्रक एसआई पद्धति में। अब एसआई पद्धति के अंतर्गत जो है दो संपूरक भौतिक राशियां भी होती हैं, तो उसे भी हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये भी आते हैं। दो संपूरक भौतिक राशियां हैं जिसमें एक है समतल कोण और दूसरा है ठोस कोण। समतल कोण के लिए एसआई मात्रक रेडियन है, जिसे हम लोग इससे डिनोट करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, और ठोस कोण का एसआई मात्रक है स्टेरेडियन, इसे हम लोग इससे डिनोट करते हैं। समतल कोण को ही हम लोग टू डी एंगल भी बोल देते हैं और ठोस कोण को हम लोग थ्री डी एंगल बोल देते हैं। देखिए, जो आप ज्योमेट्री में पढ़ते हैं एंगल के बारे में, या फिर जो आप ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ते हैं एंगल के बारे में, वो हमारा होता है टू डी एंगल यानी कि समतल कोण। वो जो कोण बना होता है ना, वो एक प्लेन पे बना होता है, है ना, एक प्लेन पे। जैसे मान लीजिए दीवार, दीवार अपने आप में एक प्लेन है, उस पर आप एक सर्कल बना दो, वहां पर कोई एंगल बना दो, या फिर कोई मान लो कोई त्रिभुज बना दो, या फिर कोई भी ज्योमेट्रिकल शेप बना दो, वहां पर कोई कोई भी एंगल बनता है तो अपने आप में क्या है, एक समतल पर है, तो उसे हम लोग समतल कोण बोलेंगे। एसआई मात्रक रेडियन होता है। अब तक आप लोगों ने रेडियन रेडियन पढ़ा होगा, रेडियन को ही हम लोग डिग्री में कन्वर्ट कर देते हैं। उसके बाद एक होता है थ्री डी एंगल ठोस कोण यानी कि सॉलिड एंगल। यह प्लेन एंगल, यह सॉलिड एंगल, इसी को हम लोग थ्री डी एंगल ही बोलते हैं। इसका एसआई मात्रक स्टेरेडियन होता है। अब एक रेडियन क्या होता है? रेडियन अपने आप में क्या है कि मात्रक है समतल कोण के लिए, तो रेडियन बोल दो या फिर एक रेडियन बोल दो, बात एक ही है। ये एक रेडियन होता क्या है, तो ध्यान से देखिए। मान लीजिए कोई सर्कल है, उस सर्कल यानी कि वृत्त, उस वृत्त की त्रिज्या मान लीजिए कि एल है, उस वृत्त की त्रिज्या एल है। अब इस एल लंबाई का ही हम क्या करेंगे, एक चाप लेंगे। ये चाप एल लंबाई का ही हम लोग क्या करेंगे, एक चाप लेंगे। तो इस त्रिज्या के बराबर के लंबाई के ही चाप द्वारा इसके सेंटर पर जो एंगल बनेगा उसे हम लोग एक रेडियन बोलेंगे। जैसे मान लीजिए कि एक सर्कल है, इस सर्कल का आपने रेडियस मापा, इस सर्कल का आपने रेडियस मापा, तो फॉर एग्जांपल रेडियस जो है ये आपको दो मीटर मिला। तो इसी दो मीटर लंबाई का हम क्या करेंगे कि एक चाप लेंगे, इसी दो मीटर लंबाई का हम क्या करेंगे कि एक चाप लेंगे, एक चाप लेंगे जिसकी लंबाई दो मीटर होगी। इस चाप के द्वारा केंद्र पर जो एंगल बनेगा, इस केंद्र पर जो कोण बनेगा वही अपने आप में एक रेडियन होगा। यानी कि ये चाप भी दो मीटर है, ये रेडियस भी दो मीटर है, ठीक है, अब ये स्टेरेडियन क्या है? स्टेरेडियन एसआई पद्धति में, यानी कि ये एसआई मात्रक है, किसके लिए? ठोस कोण के लिए। इसी को हम लोग सॉलिड एंगल बोलते हैं, इसी को हम लोग थ्री डी एंगल बोलते हैं। अब देखिए, किसी गोले की सतह पर उसकी त्रिज्या के बराबर उसके भुजा वाले वर्गाकार क्षेत्रफल द्वारा गोले के केंद्र पर बनाए गए कोण एक स्टेरेडियन, कोण को एक स्टेरेडियन कहते हैं। यह ठोसीय कोण को मापने का मात्रक है। तो थ्री डी एंगल मापने के लिए इस मात्रक का इस्तेमाल होता है। मान लीजिए कोई गोला है, गोले के पास कुछ त्रिज्या है, उसी त्रिज्या के बराबर क्या करेंगे कि हम गोले के सरफेस पे एक वर्ग बनाएंगे, उसके द्वारा उसके द्वारा केंद्र पर जो एंगल बनेगा उसे हम लोग एक स्टेरेडियन बोलेंगे। जैसे यहाँ पर दिखलाया गया है कि एक यहाँ पर देखो एक सरफेस एरिया लिया गया है, यहाँ पर एक ये एक गोला का भाग है, अर्ध गोला बोल सकते हो, ये एक अर्ध गोला है और इसकी जो सतह है, इस सतह पर देखो ये एक संरचना ली गई है। अब इस पूरे पार्ट के द्वारा इसके केंद्र पर जो एंगल का निर्माण हो रहा है उसी एंगल को हम लोग स्टेरेडियन में मापेंगे। हालांकि ये डेफिनेशन यूजफुल नहीं है, सवाल नहीं आते हैं। सवाल आते हैं कि ठोस कोण का एसआई मात्रक क्या है, तो आपको बताना है कि ये स्टेरेडियन है। समतल कोण और ठोस कोण दोनों ही विमाहीन भौतिक राशियां हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहां देखिए मात्रक है, है ना, समतल कोण का मात्रक रेडियन, ठोस कोण का स्टेरेडियन। मात्रक है, इन दोनों के पास मात्रक है, लेकिन विमाहीन है, विमाएं नहीं होती है, डायमेंशन लेस फिजिकल क्वांटिटी है। तो ये ध्यान में रखिएगा कि अगर किसी के पास मात्रक है, अगर किसी के पास मात्रक है तो उसके पास विमा हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। किसी भौतिक राशि के पास मात्रक है तो ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि उसके पास विमा होगी ही होगी, विमा हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। अब लंबाई हम लोग केवल मीटर में नहीं मापते हैं, कई सारे यूनिट्स होते हैं जिसमें हम लोग लंबाई को मेजर करते हैं। तो लंबाई या दूरी के विभिन्न मात्रक को हम लोग देखते हैं। सबसे पहले देखिए एक मीटर किसे कहते हैं? प्रकाश के द्वारा निर्वात में, प्रकाश के द्वारा निर्वात में इतने सेकंड में तय की गई दूरी को एक मीटर कहते हैं। ये एग्जाम में नहीं आता है, बस मैंने लिख दिया है यहाँ पर। मीटर को परिभाषित करने के लिए क्रिप्टन 86, क्रिप्टन का जो ये आइसोटोप है, समस्थानिक है, इसका भी इस्तेमाल किया जाता है। तो ये आप याद रख सकते हो कि मीटर को परिभाषित करने के लिए, यानी कि एक मीटर को परिभाषित करने के लिए क्रिप्टन 86 एटम का भी इस्तेमाल किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है। देखिए फर्मी है, एक्सरे यूनिट है, नैनोमीटर है, एंगस्ट्रम है, माइक्रोन है, ये सारे दूरी के ही मात्रक हैं, या फिर बोल दो ये सारे लंबाई के ही मात्रक हैं। तो इन सबको देखो हम लोग मीटर के टर्म में कैसे याद रखते हैं। एक फर्मी बराबर होता है दस पे पावर माइनस पंद्रह मीटर, एक एक्सरे यूनिट बराबर होता है दस पे पावर माइनस तेरह यूनिट, सॉरी दस पे पावर माइनस तेरह मीटर, एक नैनोमीटर बराबर होता है दस पे पावर माइनस नौ मीटर, एक एंगस्ट्रम बराबर होता है दस पे पावर माइनस दस मीटर, और एक माइक्रोन यानी कि दस पे पावर माइनस छः मीटर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये सब आपके लिए यूजफुल है। कुछ और भी है जैसे कि एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है, लाइट ईयर है, पार्सेक है। तो एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बराबर होता है इतना मीटर।
एक लाइट ईयर बराबर होता है इतना मीटर और एक पार्सेक होता है इतना मीटर। एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या है? सूर्य और पृथ्वी के बीच की मध्य दूरी खगोलीय इकाई कहलाती है। खगोलीय इकाई यानी कि एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। एक लाइट ईयर क्या है? निर्वात में यानी कि वैक्यूम में प्रकाश द्वारा एक साल में चली गई दूरी एक प्रकाश वर्ष कहलाती है। निर्वात में लाइट एक साल में जितनी दूरी चलेगी उसी को हम लोग एक लाइट ईयर कहते हैं। Very very important, light year जो है ये दूरी के लिए मात्रक है, ना कि समय के लिए। पार्सेक भी अपने आप में क्या है कि दूरी का मात्रक है और ये दूरी मापने का सबसे बड़ा मात्रक है। एग्जाम में बहुत बार सवाल आता है कि दूरी के लिए सबसे बड़ा मात्रक क्या है? पार्सेक है। वैसे ही द्रव्यमान के लिए देखो, मापन के अंतर्राष्ट्रीय ब्यूरो में प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु से बने एक मानक बेलन का द्रव्यमान एक किलोग्राम परिभाषित किया गया है। भाई कितने द्रव्यमान को हम लोग एक किलोग्राम बोलेंगे? तो अंतर्राष्ट्रीय ब्यूरो में प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु से बना एक बेलन है जो कि यहाँ पर आपको दिखलाया गया है, इसी को एक किलोग्राम माना गया है। इसी को एक किलोग्राम माना गया है। जो भी इसका द्रव्यमान है उसे एक किलोग्राम माना गया है। तो प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही द्रव्यमान के भी और मात्रक होते हैं भाई, किलोग्राम तो है ही एसआई मात्रक, इसके अलावा और भी मात्रक होते हैं, जैसे कि चंद्रशेखर, जैसे कि चंद्रशेखर यूनिट, एक चंद्रशेखर यूनिट बराबर होता है इतना किलोग्राम। ये जो सन का द्रव्यमान है, सूर्य का द्रव्यमान है, उसके 1.4 टाइम्स है, यानी कि इतना गुणा है। सूर्य के द्रव्यमान का 1.4 गुना है कौन? एक चंद्रशेखर यूनिट। एक क्विंटल 100 किलोग्राम होता है, एक मैट्रिक टन 1000 किलोग्राम होता है, एक एटॉमिक मास यूनिट ये 1.6 point six into ten to the power minus twenty seven kilogram है, याद रखिएगा माइनस ट्वेंटी सेवन है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये क्विंटल, मैट्रिक टन, ये सब द्रव्यमान के लिए मात्रक है, हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में देखते भी हैं। एक एटॉमिक मास यूनिट यानी कि एक ए एम यू बराबर होता है 1.67 point six seven into ten to the power minus twenty seven K G, ये डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद चंद्रशेखर यूनिट, ये द्रव्यमान के लिए मात्रक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अब देखते हैं समय के विभिन्न मात्रक। सीजीएम 133, सीजीएम 133 क्या है? ये अपने आप में समस्थानिक है सीजीएम का। तो सीजीएम 133 परमाणु के विकिरण के इतने कंपनों में लगने वाला समय अंतराल एक सेकंड कहा गया है। ये जो समय अंतराल है इसी को एक सेकंड कहा गया है। ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, ये एग्जाम में नहीं आता है, बस मैंने लिख दिया हुआ है ताकि आप एक बार पढ़ लो और आपको ऐसा ना लगे कि यार मुझे तो ये नहीं बताया गया है। सूर्य के चारों ओर पृथ्वी को अपनी कक्षा में एक चक्र पूर्ण करने में, यानी कि एक पूरा चक्कर लगाने में लगा समय एक वर्ष कहलाता है, जो कि आपको पता ही है। पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा द्वारा अपनी कक्षा में एक पूरा चक्कर लगाने में जो समय लगता है उसे एक चंद्रमास कहते हैं। सूर्य के चारों ओर पृथ्वी को एक पूरा चक्कर लगाने में जो टाइम लगता है उसे हम लोग एक वर्ष कहते हैं, और पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा को एक चक्कर लगाने में जो टाइम लगता है उसे हम लोग एक चंद्रमास कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट है।
एक शेक बराबर होता है दस पे पावर माइनस आठ सेकेंड। याद रखिएगा ये शेक है, शेक जो है मात्रक है टाइम के लिए, शेक जो है मात्रक है टाइम के लिए, जबकि पारसेक आपने देखा था वो क्या था, दूरी के लिए मात्रक था। ये शेक है, एक शेक बराबर होता है दस पे पावर माइनस आठ सेकेंड। अब एग्जाम में कुछ ऐसे भी सवाल पूछे जाते हैं जैसे बोल दिया जाएगा कि एक योटा किसके बराबर होता है, एक जेट्टा किसके बराबर होता है। जैसे पूछा जाता है ना कि एक मेगा किसके बराबर होता है, तो ये तो आपको याद होगा, एक मेगा यानी कि दस पे पावर छः, एक मेगा बराबर दस पे पावर छः। तो ये सारे क्या है, प्रीफिक्स हैं, दस की घात के पूर्व लग्न यानी कि प्रीफिक्स एवं प्रतीक। तो मान लीजिए कहीं पर एक योटा बोला जा रहा है, इसका मतलब ये होता है दस पे पावर चौबीस, है ना। ये देखो पावर ऑफ टेन लिखा हुआ है यहाँ पर। एक जेट्टा यानी कि दस पे पावर इक्कीस, अगर कहीं पर एक एग्जा लिखा हुआ है यानी कि दस पे पावर अट्ठारह, अगर कहीं पर एक पेटा लिखा हुआ है यानी कि दस पे पावर पंद्रह। ये एग्जाम में सवाल आते हैं, एक पेटा निम्नलिखित में से किसके बराबर होता है, तो चार ऑप्शंस मिलेंगे जिसमें से एक ऑप्शन होगा दस पे पावर पंद्रह। एक टेरा अगर कहीं पर लिखा हुआ है यानी कि दस पे पावर बारह। एक गीगा का मतलब होता है दस पे पावर नौ। एक मेगा का मतलब होता है दस पे पावर छः। एक किलो का मतलब दस पे पावर तीन होता है यानी कि एक हज़ार होता है। एक हेक्टो कहीं पर लिखा हुआ है यानी कि दस पे पावर दो। एक डेसा कहीं पर लिखा हुआ है यानी कि दस पे पावर एक यानी कि दस। जैसे एक किलोग्राम मतलब क्या होता है, हजार ग्राम। मान लीजिए एक मेगाग्राम लिखा हुआ है मतलब दस पे पावर छः ग्राम। एक गीगाबाइट आप सुनते हैं, गीगाबाइट तो सुनते हैं ना, एक गीगाबाइट अगर कहीं पर लिखा हुआ है मतलब दस पे पावर नौ बाइट। I hope आपको समझ में आया होगा। और ये सारे सिंबल हैं। और जैसे मान लीजिए कहीं पर लिखा होता है एक डेसीमीटर, इसका मतलब क्या होता है, एक डेसी का मतलब होता है दस पे पावर माइनस एक। तो कहीं पर मान लीजिए एक डेसीमीटर लिखा हुआ है यानी कि वो दस पे पावर माइनस एक मीटर है। एक सेंटी का मतलब होता है दस पे पावर माइनस दो, तो कहीं पर मान लो एक सेंटीमीटर लिखा हुआ है मतलब दस पे पावर माइनस दो मीटर। एक मिली का मतलब होता है दस पे पावर माइनस तीन। एक माइक्रो का मतलब होता है दस पे पावर माइनस छः। तो कहीं पर मान लीजिए एक माइक्रोमीटर लिखा हुआ है, इसका मतलब दस पे पावर माइनस छः मीटर। एक नैनो का मतलब होता है दस पे पावर माइनस नौ। एक पिको का मतलब होता है दस पे पावर माइनस बारह। एक फेमटो का मतलब होता है दस पे पावर माइनस पंद्रह। एक एटो का मतलब होता है दस पे पावर माइनस अट्ठारह। एक जेप्टो का मतलब होता है दस पे पावर माइनस इक्कीस। एक युक्टो का मतलब होता है दस पे पावर माइनस चौबीस। थोड़ी देर पहले हम लोगों ने भौतिक राशियों को दो पार्टों में बांटा था और कहा था कि एक मूल भौतिक राशियां हैं और जो दूसरी भौतिक राशियां होती हैं उसे हम लोग व्युत्पन्न भौतिक राशियां बोलते हैं। अब हम लोग क्या करते हैं कि एक बार फिर से भौतिक राशियों को बांटते हैं दो पार्ट्स में, अदिश भौतिक राशि और सदिश भौतिक राशि। जो भौतिक राशियां होती हैं इसे हम लोग फर्दर दो पार्ट्स में बांटते हैं, दो टाइप्स में बांटते हैं। अदिश राशि जिसे हम लोग स्केलर क्वांटिटी बोलते हैं, सदिश राशि जिसे हम लोग वेक्टर क्वांटिटी बोलते हैं। बहुत सवाल आते हैं यहाँ से।
इन राशियों की कोई दिशा नहीं होती है। किन राशियों की? जिसे हम लोग अदिश राशियां कहते हैं, जिसे हम लोग अदिश राशि कहते हैं, स्केलर क्वांटिटी कहते हैं। इन राशियों के पास कोई दिशा नहीं होती है, इनके पास केवल परिमाण होता है। ये सारे आपको रटे होने चाहिए, एकदम रटे होने चाहिए आपको ये। तो द्रव्यमान है, आयतन है, घनत्व है, समय है, दूरी है, चाल है, ऊर्जा है, दाब है, शक्ति है, तापमान है, पृष्ठ तनाव है, सरफेस टेंशन, श्यानता है, विस्कोसिटी, उष्मा है, आवृत्ति है, विद्युत धारा है, विभवांतर है, प्रतिरोध है, धारिता है, विशिष्ट उष्मा है, उष्माधारिता है। ये सारे जो है आपके हैं अदिश राशियां। इनमें कहीं पर भी दिशा की जरूरत नहीं पड़ती है, इनमें केवल और केवल परिमाण होता है, मैग्नीट्यूड होता है। उसके बाद है सदिश राशियां, वेक्टर क्वांटिटीज। इन राशियों के पास दिशा के साथ साथ परिमाण भी होता है। यहाँ आपने देखा केवल परिमाण होता है, केवल मैग्नीट्यूड होता है। यहाँ दिशा के साथ साथ परिमाण होता है, इतना ही नहीं, यह सदिश बीजगणित का पालन करती है। ये भी आपको बोलना पड़ेगा, यह सदिश बीजगणित का पालन करती है। जनरली हम लोग ये बोल देते हैं कि जिनके पास केवल परिमाण हो उसे हम लोग अदिश भौतिक राशि बोलते हैं, और जिनके पास परिमाण के साथ साथ दिशा हो उसे हम लोग सदिश भौतिक राशि बोलते हैं। लेकिन जो हम ये बोलते हैं सदिश राशि के लिए डेफिनेशन, वो आधा अधूरा है। सदिश भौतिक राशि उसे बोलते हैं जिनमें दिशा के साथ परिमाण तो होता ही है, साथ साथ सदिश बीजगणित का पालन करती है। ये एक्चुअल डेफिनेशन है किसके लिए? सदिश राशियों के लिए। अब देखो दिशा का क्या मतलब है यहाँ पर। जैसे यहाँ पर देखिए, ये एक ब्लॉक रखा हुआ है, मान लो ये एक बक्सा है, इस पर देखो सेम ही डायरेक्शन में दो फोर्स यहाँ पर काम कर रहे हैं, एक पांच न्यूटन का और एक दस न्यूटन का। टोटल फोर्स इस पे कितना काम कर रहा है? आप बोलेंगे पंद्रह न्यूटन। चलिए ठीक है। अब देखो यहाँ पर इसी ब्लॉक पर एक फोर्स इधर से काम कर रहा है और एक फोर्स इसके ठीक विपरीत काम कर रहा है, इधर से पांच न्यूटन और इधर से दस न्यूटन। अब बताओ इस पर फोर्स कितना लग रहा है। अगर ये अदिश राशि होता, अगर ये बल अदिश राशि होता तो हम अभी भी बोलते हैं कि इस पर फोर्स जो है पंद्रह न्यूटन काम कर रहा है, लेकिन हम यहाँ पर ऐसा नहीं बोलेंगे क्योंकि बल अपने आप में सदिश राशि है। यहाँ पर हमें बल की दिशा भी देखनी पड़ेगी। बल इस दिशा में पांच न्यूटन काम कर रहा है, इस दिशा में दस न्यूटन काम कर रहा है, तो क्या होगा, नेट फोर्स इस पर पांच न्यूटन ही काम कर रहा है। इधर का पांच न्यूटन इस वाले पांच न्यूटन को खत्म कर देगा, बचेगा जो पांच न्यूटन वो इस पर इधर की ओर अप्लाई होगा। तो ये पांच न्यूटन ही बल काम कर रहा है इस वाले दिशा में। ऐसे यहाँ पर देखो पांच न्यूटन ऐसे लगा हुआ है और दस न्यूटन ऊपर से ऐसे लगा हुआ है, यानी कि इधर जो फोर्स है और इधर जो फोर्स है एक दूसरे के लंबवत है। तो यहाँ पर देखो जो नेट फोर्स है वो 125, स्क्वायर रूट ऑफ 125 न्यूटन है। तो इन तीनों ही केस में देखो तो यहाँ भी पांच न्यूटन दस न्यूटन, यहाँ भी पांच न्यूटन दस न्यूटन, यहाँ भी पांच न्यूटन, यहाँ पर दस न्यूटन।
तो पाँच न्यूटन दस न्यूटन ही तीनों केस में बल काम कर रहा है, लेकिन हर केस में जो है नेट फोर्स अलग अलग आया है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि बल अपने आप में एक अदिश राशि नहीं है, वो सदिश राशि है, और सदिश राशि में दिशा होती है, तो दिशा को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर नेट फोर्स का मान जो है मैग्नीट्यूड वो अलग अलग आया है। अगर बल अपने आप में अदिश राशि होता तो इन सारे ही केसेस के अंदर जो है नेट फोर्स पंद्रह न्यूटन ही आता। ये आपको याद रखना है। ये सारे एग्जाम्पल्स देखिए, हम लोगों ने अभी देखा अदिश राशियों के उदाहरण, ये सदिश राशि के उदाहरण है। इसको आप रट लीजिए, इसको आप कंठस्थ कर लीजिए, दिमाग में घुसा लीजिए। इसके अलावा कोई और भौतिक राशि आपको दिखती है तो उसे आप अदिश राशि बोल देना। या तो तरीका यह है कि आप दोनों याद रखो अलग अलग, या फिर यह है कि आप सदिश राशि को याद रखो क्योंकि इनकी संख्या कम है, इनकी संख्या जो है आपके लिए कम है, तो इनको आप याद रखिए। बाकी कोई भी आपको विकल्प में दिख जाए, इनमें से किसी के अलावा कोई दिख जाए तो वो अपने आप में अदिश राशि ही होगी। तो सदिश राशि कौन कौन है? विस्थापन है, वेग है, अब ये वेग चाहे रेखीय वेग हो चाहे कोणीय वेग हो, त्वरण है चाहे रेखीय त्वरण हो या फिर कोणीय त्वरण हो, बल है कोई भी बल हो सदिश राशि है, संवेग चाहे रेखीय संवेग हो चाहे कोणीय संवेग हो सदिश राशि है, आवेग सदिश राशि है, बल आघूर्ण सदिश राशि है, विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र, धारा घनत्व यानी कि करंट डेंसिटी, ये अपने आप में क्या है कि सदिश राशि है। तो ये सारे क्या है कि सदिश राशि है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इन सबको आप याद रखो। आप विद्युत धारा के पास दिशा भी होती है, लेकिन यह सदिश बीजगणित का पालन नहीं करती है, अतः यह एक अदिश भौतिक राशि है। अब देखो करंट, करंट के पास डायरेक्शन है, विद्युत धारा के पास दिशा है और परिमाण भी है। करंट के पास डायरेक्शन के साथ साथ मैग्नीट्यूड भी होता है, लेकिन फिर भी हम उसे क्या बोलते हैं कि वो अदिश राशि है, स्केलर क्वांटिटी है। भाई वेक्टर क्यों नहीं बोलते हैं? क्योंकि ये वेक्टर अलजेब्रा को फॉलो नहीं करती है। एक वेक्टर के पास जो है, एक सदिश राशि के पास जो है डायरेक्शन होनी चाहिए, मैग्नीट्यूड होनी चाहिए, साथ में वेक्टर के लिए अलग से अलजेब्रा होता है, वेक्टर के लिए अलग से अलजेब्रा होता है। एक तो होता है नॉर्मल अलजेब्रा, एक तो होता है नॉर्मल अलजेब्रा जो हम लोग पढ़ते हैं, और एक होता है वेक्टर अलजेब्रा, सदिश बीजगणित, जो आप में से science बैकग्राउंड से होंगे, जिन्होंने science पढ़ा होगा इलेवेंथ ट्वेल्थ में, उनको पता होगा। अगर किसी भौतिक राशि के पास ये तीनों ही है तब हम उसे बोलते हैं सदिश राशि। तो जो विद्युत धारा है इनके पास ये तो है, ये भी है, लेकिन ये नहीं है, इसीलिए विद्युत धारा जो है वो अदिश भौतिक राशि है, क्योंकि इनके पास दिशा है, परिमाण है, लेकिन सदिश बीजगणित का ये पालन नहीं करती है। एग्जाम्पल के तौर पर देखो, जैसे मान लीजिए ये कोई जंक्शन है, ठीक है, और ये इस प्रकार से मान लीजिए कोई तार है, मान लीजिए इधर से करंट दो एम्पियर आ रहा है और इधर से करंट मान लो तीन एम्पियर आ रहा है। अब मान लो इस दोनों तार के बीच में कुछ भी एंगल हो, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है। यहाँ पर जो करंट आपको मिलने वाला है वो दो एम्पियर और तीन एम्पियर दोनों जोड़कर पाँच एम्पियर ही मिलेगा। तो ये नॉर्मल अलजेब्रा है कि भाई दो एम्पियर तीन एम्पियर तो इधर पाँच एम्पियर, सिंपल सा नॉर्मल अलजेब्रा। ये वेक्टर अलजेब्रा नहीं है। अगर वेक्टर अलजेब्रा होता ना तो ये एंगल मायने रखता है यहाँ पर, और सिंपली हम लोग ऐसे नहीं जोड़ते कि दो एम्पियर है तीन एम्पियर और इधर पाँच एम्पियर, हम ऐसे नहीं जोड़ते हैं। तो करंट जो है सदिश बीजगणित का पालन नहीं करता है, इसलिए ये अपने आप में अदिश भौतिक राशि है। तो यहाँ पर हमारा Part - 1 जो है समाप्त होता है। इसके बाद हम लोग Part - 2 देखेंगे और ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। Thank you so much.